आज पूरे देश में भगवान शिव के ग्यारहवें रुद्र अवतार भगवान हनुमान जी का जन्मोत्सव बड़े ही धूमधाम के साथ मनाया जा रहा है। तो इस खास मौके पर आज हम आपको बताएंगे हनुमान जी के एक ऐसे मंदिर के बारे में जहां उनकी पूजा नारी के स्वरूप में की जाती है। जी हाँ, आप में से कई लोग ऐसे होंगे जिन्होंने हनुमान जी के एक से ज़्यादा मंदिरों के दर्शन किए होंगे, लेकिन शायद ही हनुमान जी के इस अनोखे मंदिर के बारे में आप जानते होंगे जहां उनकी पूजा नारी के स्वरूप में की जाती है। छत्तीसगढ़ के बिलासपुर से 25 किलोमीटर दूर एक जगह है रतनपुर, जहां हनुमान जी का एक अनोखा मंदिर स्थित है। ये मंदिर रतनपुर के गिरजाबंद में मौजूद है और इस छोटी सी नगरी में मौजूद हनुमान जी का ये मंदिर दुनिया का एक ऐसा इकलौता मंदिर है जहां उनकी पूजा स्त्री के रूप में की जाती है। स्थानीय लोगों का कहना है कि इस मंदिर में हर एक भक्त हजारों मन्नतें लेकर आते हैं और भगवान उनकी हर इच्छा को पूरी करते हैं। इस मंदिर की स्थापना पृथ्वी देवजू ने की थी, जो कि उस समय राजा हुआ करते थे। एक बार राजा पृथ्वी को कुष्ठ रोग हुआ, जिसे ठीक करने के लिए उन्होंने सारे प्रयास कर लिए, लेकिन फिर भी कुछ नहीं हो पाया। तब उन्होंने किसी ज्योतिषी की बात सुन हनुमान जी की उपासना करना शुरू कर दिया। राजा पृथ्वी ने हनुमान जी की कठिन भक्ति की, जिससे खुश होकर हनुमान जी उनके सपने में आए। भक्ति से प्रसन्न होकर हनुमान जी ने राजा को सपने में दर्शन दिए और कहा कि अपने क्षेत्र में एक मंदिर बनवाएं, साथ ही इसके पास एक सरोवर भी खुदवाएं। इस सरोवर में अगर तुम स्नान करोगे तो तुम्हारे सारे दुख दूर हो जाएंगे। और राजा देवजू ने हनुमान जी की बातों का मान रख वहाँ एक मंदिर बनवा दिया, साथ ही पास में सरोवर भी खुदवाया और यहाँ स्नान करने के बाद राजा के सभी कुष्ठ रोग ठीक हो गए। इसके बाद राजा को फिर से भगवान हनुमान जी का सपना आया कि सरोवर में एक प्रतिमा दबी हुई है, उसे मंदिर में स्थापित करें। राजा के सेवकों ने जब मूर्ति की तलाश की तो उन्हें वहाँ हनुमान जी की नारी स्वरूप में एक प्रतिमा मिली, जिसे फिर मंदिर में स्थापित कर दिया गया। राजा को मिली इस मूर्ति की अपनी एक अलग ही खासियत है। इसका मुंह दक्षिण की ओर है, साथ ही मूर्ति में पाताल लोक का चित्र भी बना हुआ है। मूर्ति में हनुमान जी को रावण के पुत्र अहिरावण का संहार करते हुए दिखाया गया है और यहाँ हनुमान जी के बाएं पैर के नीचे अहिरावण और दाएं पैर के नीचे कसाई दबा हुआ है। हनुमान जी के कंधों पर भगवान राम और लक्ष्मण जी की झलक भी देखी जा सकती है और यही नहीं बल्कि उनके हाथों में माला और दूसरे हाथ में लड्डू से भरी थाल भी स्थापित है।